Tum Muje Khoon Do Main Tumhe Azaadi Dunga. आधी छुट्टी होते ही लड़कों ने सुभाष को घेर लिया। सब उसे घूर घूर कर देख रहे थे। 5 साल का नन्हा सुभाष रुआंसा सा हो गया। सब विदेशी बच्चे थे, एक वही तो पूरी कक्षा में भारतीय था। वह सोचने लगा,
पता नहीं पिताजी ने मुझे इस बैप्टिस्ट मिशन स्कूल में क्यों दाखिल कराया है। ओ माँ, रक्षा करो।
सुभाष के मुंह से यह शब्द सुनते ही अंग्रेज बच्चे वाट वाट करके उसकी जान के पीछे पड़ गए। वह बिना उत्तर दिए फिर काली मां को याद करने लगा। इस स्कूल में अधिकांशतः महिला अध्यापिकाएं ही थीं, वे भी ब्रिटेन की। कड़ा अनुशासन और परिश्रम ही स्कूल का सिद्धांत था। सुभाष को धीरे धीरे यह अच्छा लगने लगा। एक दिन की बात है, वह छुट्टी के बाद स्कूल के खेल के मैदान में चला गया। वहां टीचर लड़कों को क्रिकेट सिखा रहे थे। सुभाष ने लपक कर एक बैट उठाया और बॉल पर उसकी परख करने लगा। टीचर ने जैसे ही उसे देखा वह चिल्ला उठा।
ए गंवार, देखते नहीं हो? यह बैट बड़े बच्चों के लिए है, तुम जैसे गुलाम के लिए नहीं।
सुभाष झेंप गया और वहां खड़े सभी लड़के हंसने लगे। नन्हा सा सुभाष क्या जाने कि गुलाम किसे कहते हैं। दूसरे दिन सुभाष हॉकी खेलने गया। उसने कभी हॉकी खेली तो नहीं थी, पर देसी डंडा घुमाने में वह माहिर था। देसी डंडे की तरह घुमा फिरा कर वह गेंद पीटने लगा। अध्यापक ने उसकी इस गेंदबाजी से प्रभावित होकर उसे खेलना सिखाया। धीरे धीरे उसके दोस्त भी बन गए। अक्सर वह मां को बताया करता कि कैसे स्कूल में उन्हें लैटिन भाषा सिखाई जाती है, वह अंग्रेजी रंग ढंग से रहना पड़ता है। छात्रों को हर विषय रटाया जाता था, यही उनका मूल मंत्र था। सुभाष का दोस्त हैरी रटने में कमजोर था। उसकी प्रायः बेंत से पिटाई होती थी। तब सुभाष का चेहरा गुस्से से तन जाता था। सुभाष अध्ययन प्रिय था, इसलिए सभी अध्यापिकाओं का प्रिय था। मिस सारा लॉरेंस तो एक दिन उसके घर ही आ धमकी। बंगले में बहुत बड़ा लॉन था। पिताजी वहीं मखमली घास पर टहल रहे थे। पिताजी ने मिस सारा का स्वागत बहुत गर्म जोशी के साथ किया। मिस सारा लगातार सुभाष की प्रशंसा ही करती रहीं। You know mister Das, Subhash is genius. देखना, वह एक दिन आपसे भी बड़ा वकील बनेगा।
मिस सारा ने ठीक ही कहा था, क्योंकि कुछ दिन बाद ही विद्यालय के वार्षिकोत्सव पर सुभाष एक नए रूप में सबके सामने आया। मिशन स्कूल में पढ़ते पढ़ते सुभाष बिल्कुल अंग्रेज बन गया था। वैसे ही कपड़े पहनना, वैसी ही बोली, वैसा ही शालीन ढंग। लेकिन एक दिन रेडियो पर गांधी जी का भाषण सुनकर सुभाष सोच में पड़ गया कि गांधी जी की बात सब मानते हैं। वे अनशन करते हैं तो घर में माँ, दादी और बुआ भी कुछ नहीं खाते। छोटा हुआ तो क्या हुआ, मैं भी तो भारतीय हूँ। गांधी जी ने कहा तो है कि प्रत्येक भारतीय को स्वदेशी बनना चाहिए। सुभाष ने मिशनरी स्कूल छोड़कर जब रॉबिन्शा कॉलेजिएट में दाखिला लिया तो टाई, शर्ट और हाफ पैंट छोड़कर धोती कुर्ता पहनना शुरू कर दिया। अब सुभाष 12 वर्ष का हो गया था। यहाँ सभी बच्चे भारतीय थे। 11 अगस्त 1910 को बंगाल के प्रसिद्ध शहीद खुदीराम बोस की बरसी थी। एक वर्ष पहले ब्रिटिश सरकार ने देश की आजादी के लिए लड़ने वाले क्रांतिकारी युवक खुदीराम बोस को फांसी पर लटका दिया था। सुभाष ने अपने स्कूल के बच्चों को एकत्रित किया और खुदीराम बोस पर एक अच्छा खासा भाषण दे डाला। उसने अपील की कि 11 अगस्त को सब बच्चे उपवास रखें। सबने उपवास की प्रतिज्ञा की और अगले दिन सबने उपवास रखा। स्कूल के प्रधानाचार्य सुभाष के इस प्रस्ताव से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने स्वयं भी उपवास रखा। मिस सारा ने सच ही कहा था, आजाद हिंद फौज का निर्माता अपने पिता से कहीं अधिक आगे निकल गया था।